आप देख रहे हैं पीपीडी खबर।
नमस्कार, पीपीडी खबर में आपका स्वागत है। खबर उत्तर प्रदेश के जनपद गाजियाबाद से है। यहाँ एक ऐसी खबर सामने आई है कि जिसमें एक दंपत्ति लोन नहीं चुका पाए तो धंधे में उतर आए, पत्नी करती थी मदद और महिलाओं को बनाती शिकार। लोन नहीं चुका पाए तो धंधे में उतर आए, पत्नी करती थी मदद और महिलाओं को बनाती शिकार। बैंक से लिया लोन चुका नहीं पाए। बैंक वाले दबाव बना रहे थे, जहां एक झटके में मोटी रकम आ रही थी। इस काम में पत्नी पति की मदद भी करती थी। गाजियाबाद पुलिस ने दोनों को गिरफ्तार किया है। दंपत्ति ने निजी बैंक से क्रेडिट कार्ड बनवाया, इसके बाद शौक पूरा करने के लिए लोन लिया, लेकिन लोन चुका नहीं पाए। बैंक का ब्याज बढ़ता जा रहा था, बैंक वाले लोन चुकाने का दबाव बना रहे थे। फिर ऐसे काम में उतार आए जहां एक झटके में मोटी रकम आ रही थी। इस काम में पत्नी पति की मदद करती थी, लेकिन यह खेल ज्यादा नहीं चल पाया और पुलिस ने दोनों को गिरफ्तार कर लिया। थाना क्रॉसिंग रिपब्लिक पुलिस टीम द्वारा लूट करने वाले महिला सहित दो अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया। कब्जे से लूटी गई सोने की चेन, अन्य लूट के तीन हजार दो सौ रुपये घटना में प्रयुक्त स्कूटी बरामद की है। गाजियाबाद के थाना क्रॉसिंग रिपब्लिक क्षेत्र अजनारा मार्केट के पास बदमाशों द्वारा एक महिला की सोने की चेन छीन ली गई थी। इस मामले में रिपोर्ट दर्ज हुई। गिरफ्तारी व लूटी गई चेन की बरामदगी टीमों का गठन किया गया। पुलिस टीम द्वारा घटना स्थल के आसपास सीसीटीवी कैमरों को चेक किया गया तो पाया कि घटना में महिला भी शामिल है, जो स्कूटी से चलती है। मैनुअल इनपुट, सीसीटीवी कैमरों की चेकिंग, सर्विलांस की मदद आरोपियों को पकड़ा गया। दसवीं पास रोजाना तीन सौ रुपये कमाता था, घर खर्च नहीं चलने पर किया ऐसा काम जिसमें बीस हजार रुपये आने लगे। दंपत्ति ने खुद का बड़ा कारोबार फैला लिया। क्रॉसिंग रिपब्लिक पुलिस टीम द्वारा लूट में शामिल अभियुक्त विवेक पांडेय निवासी स्कार्डी ग्रीन सोसाइटी, पांडव नगर मूल निवासी ग्राम मठिया, थाना गुसानीगंज, जिला अयोध्या और कीर्ति शर्मा पत्नी विवेक पांडेय थाना क्षेत्र क्रॉसिंग रिपब्लिक से गिरफ्तार किया गया, जिनके कब्जे से घटना में एक स्कूटी लूटी गई, चेन व अन्य लूट के तीन हजार दो सौ रुपये बरामद हुए। अभियुक्तों ने पूछताछ पर बताया गया कि हम लोगों ने एचडीएफसी क्रेडिट कार्ड से लोन लिया था, जिसकी किस्त समय से अदा नहीं हो पा रही थी। बैंक द्वारा पैसा वसूली के लिए लगातार दबाव बनाया जा रहा था। ऐसी स्थिति में पैसे की आवश्यकता के कारण हमने महिला से उसकी सोने की चेन को छीन ली। इससे पहले पूर्व गलेरिया मार्केट क्रॉसिंग रिपब्लिक के पास एक महिला से भी सोने की चेन छीनी थी, जिसे हमने अपनी मजबूरी बताकर सस्ते दामों पर राह चलते व्यक्ति को बेच दी थी। ब्यूरो रिपोर्ट गाजियाबाद। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल पीपीडी खबर। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर और लाइक करना न भूलें।